मुंबई की जिन गलियों में दाउद इप्राहिम खेल कूद कर बड़ा हुआ था, उन्ही गलियों में उसकी वज़े से 12 मार्च 1993 को सैकडो लोगों का खून बह गया। कहा तो ये भी जाता है कि दाउद ने कभी सोचा भी नहीं था कि उसकी मदद से ISI इतनी बड़ी तबाही मचा देगी। उस काले दिन की तबाही देख खुद दाउद भी दहल गया था। इस भारी तबाही के बाद दाउद ने चाहे जो भी सोचा हो लेकिन अब उन्ही गलिय में रहने वाले उसके अपने ही लोग उसे गत्तार बोल रहे थे। उसके कुछ लोगों ने तो फोन कर उसे काफी बुरा भला भी कहा लेकिन अब जो तबाही हो चुकी थी उसे किसी भी तरह ठीक नहीं किया जा सकता था। एक तरफ दाउद को गत्तार बोला जा रहा था द दोरान दाउद के कुछ चाहने वालों ने उसे सलह दी कि उसे कोर्ट में इस केस का सामना कर अपना बचाव करना चाहिए। इसलिए दाउद ने मुंबई पुलिस में अपने कोंटेक्ट का इस्तेमाल कर ये पता लगाया कि उसके उपर क्या आरोप है और उसकी खिलाप इस केस में क्या सबूत है। दाउद को पता चला कि काफी भाग दोड करने के बाद भी मुंबई पुलिस के पास सबूत के नाम पर टाडा एक्ट के अंदर सिर्फ दो कनफेशनल स्टेटमेंट है। दाउद को लगा कि उसके खिलाप इस केस में कोई मजबूत आधार नहीं है वो आसानी से बच सकता है। ये विचार दिमाग में आते ही उसने भारत में स्रेंडर करने का प्लान बना लिया और इस काम के लिए कोंटेक्ट किया भारत के फेमस वकील राम जेट मलानी से। नमस्कार दोस्तों मेरा नाम दया है। स्वागत है आपका मुंबई माफिया के इस नए वेडियो में अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब जरूर कर ले। दावद स्रेंडर तो करना चाहता था लेकिन अपनी सर्थों पर। उसने सर्थे रखी कि मुंबई कांड के अलावा उसके सारे केश रोक कर दिये जाएं और जब तक कूर्ट में केश चले तब तक उसे जेल की बजाए उसके घर में ही नजर बंद रखा जाए। जब राम जेट मलानी ने भारत सरकार से इस बारे में बात की तो जवाब मिला कि भारत एक लोग तांत्रिक देश है यहां पर नयाय पालिका आजाती से काम करती है। अगर दावद चाहे तो स्रेंडर कर सकता है लेकिन उसकी कोई भी सर्थ नहीं मानी जाएगी। सरकार की इसी स्टेटमेंट के साथ दावद के भारत वापसी की संभावना भी खतम हो गए। जैसे ही दाउद की स्रेंडर होने की संभावना खतम हुई कुछ नेताओं और ओफिसरों ने राहत की सांशली क्योंकि दाउद की स्रेंडर होते ही वे भी मुश्किल में पड़ सकते थे। उधर दुबई में छोटा राजन और छोटा सकील के मत भेद बढ़ते जा रहे थे। इसी का नतीजा था कि टी कंपनी के अंदर दो गोटे बन चुके थे। दाउद भी राजन और शकील के इन जगड़ों से अंजान नहीं था। उसने ये जगड़ा खतम करने के लिए गैंग की एक मीटिंग की और छोटा शकील से कहा नाना मेरे बुरे टाइम का दोस्त है मैं उसकी बुराई नहीं सुनना चाहता। आपस में जगड़ा धंदे की मोत होता है। दाउद की बात से छोटा शकील कुट के लोग खुश नहीं थे लेकिन छोटा राजन के दिल को बहुत दिनों बाद कुछ तसल्ली मिली थी। लेकिन ये तसल्ली भी ज्यादा दिन तक नहीं रही छोटा शकील की तरब से राजन को काफिर कहा जाने लगा और जरूरी मीटिंग्स में उसे बुलाना बंद कर दिया छोटा राजन डी कंपनी से अलग होता जा रहा था लेकिन अभी तक पूरी तरह अलग नहीं हुआ था उसी साल वो दाउद की बर्थडे पार्टी में भी सामिल हुआ ये साल 1993 का आखिरी महीना चल रहा था और छोटा रा 1994 आते आते दोनों कुट एक दूसरे के खुन के प्यासे हो गए इसी के साथ छोटा राजन ने डी कंपनी का काम करना बंद कर दिया और अलग अलग देशों में फैले अपने सातियों को भी डी कंपनी का काम करने से मना कर दिया डी कंपनी में जितने भी लोग छोटा राजन के वफादार थे उन सबने भी दावत का साथ छोड़ दिया छोटा राजन अब डी कंपनी ओपिस में जाने की बजाए दुबई में अपने ही घर में रहता था वो किसी भी तरह भारत आना चाहता था क्योंकि उसे ये अच्छ इसी तरह पता था अगर वो ज्यादा दिन दुबई में रहा तो जिन्दा नहीं बच पाएगा लेकिन उसके सामने ये मजबूरी थी कि उसका पासपोर्ट उसके पास नहीं था इसी दोरान दाउद एक पड़ी पार्टी करता है इस पार्टी में सहर के पड़ी लोगों को बल जाता है नाना वो तुमको टपकाने का प्लानिंग किये ला है चोटा राजन फोन रखता है और कुछ देर सोचने के बाद दोबई में इंडियन एमबेसी पहुंच जाता है वहां एक राव ओपिसर से उसकी बात होती है दिल्ली फोन लगाए जाते हैं और कुछ ही घंटों के पाद छोटा राजन काट मांडू की फ्लाइट में बैट कर काट मांडू पहुंच जाता है और फिर काट मांडू से मलेशिया उधर दावद को भारत सरकार के हवाले करने का भारत सरकार का प्रेसर UAE सरकार पर बढ़ता जा रहा था इसी वजह से पाकिस्तान की कोपिया एजेंसी आईएसाई की टेंशन बढ़ती जा रही थी आईएसाई को ये भी लग रहा था कि भारत्य कोपिया एजेंसिया दुबई में बैठे दावद तक कभी भी पहुंच सकती है इसी डर के चलते आईएसाई ने 1994 की एक रात दावद को पाकिस्तान में सिप्ट कर दिया और उसके रहने का अरेंजमेंट कराची के पोस एरिया कलिक्ठन रोड पर डिफेंस हाउसिंग अथोर्टी की कली नमबर 30 में बंगला नमबर 37 में किया गया यहां भी दावद ने अपने बंगले का नाम वाइट हाउस रखा इसी दोरान छोटा राजन खुद को देश भक् गदार कहे कर परचार्ब करने लगा मुंबई के लोगों की नजर में भी अब अंडर वर्ल्ड धर्म के आधार पर दो पार्ट्स में टिवाइड हो गया और उन गवली छोटा राजन जैसे लोग अब हिंदू डौन थे और दावद छोटा शकिल जैसे लोग पाकिस्तान के वफादार मुसलिम डौन कहा जाता है कि छोटा राजन ने टी कमपनी को खतम करने की कसम खाई थी अब छोटा राजन खुल कर दावद को चैलेंज करने लगा दोनों की लड़ाई में छोटा राजन भारी पड़ रहा था क्योंकि दावद दूसरों पर डिपेंट था लेकि इसी बीच छोटा राजन को खबर मिली कि छोटा शकील उसे मारने की फिराक में है छोटा राजन ने शकील और सुनिल सांथ पर हमला करवा दिया इस हमले में सुनिल सांथ मारा गया लेकिन छोटा शकील बच गया इसके बाद छोटा राजन ने काठमांडू में नेपाल के एक नेता मिर्चा दिलसादबेग की हत्या भी करवाई क्योंकि छोटा राजन को पता चल गया कि मिर्चा दिलसादबेग अपने यहां दाउद के कुर्गों को पनाहा देता है। उधर मुंबई में भी इन दोनों का गैंग वार्ष शुरू हो गया। दाउद की तरफ से अबुसले मुंबई में लीड कर रहा था और चोटा राजन की तरफ से रोहित वर्मा। मुंबई में अनगिनत हत्या हो रही थी इन मरने वालों में इनके गुर्गों के साथ कई बड़े बिजनेसमेन और नेता भी सामिल थे। चोटा राजन ने अपने देश भक्ति सावित करने के लिए मुंबई कांड के आरोपियों को चुन चुन कर निशाना बनाया। उसने दो साल के अंदर मुंबई कांड के 18 आरोपियों को मरवा दिया लेकिन चोटा राजन अभी रुकने का नाम नहीं ले रहा था। साल 1998 आचुका था। इसी साल उसने मुंबई कांड के एक आरोपियों पटेल पर हामला करवाया लेकिन वो बच गया। इसी साल सलीम कुर्ला को एक नर्सिंग होम में मरवा डाला। दाउद से बगावत करने वाले लोग ज्यादा टाइम तक जिन्दा नहीं रह पाते थे। लेकिन चोटा राजन अभी तक जिन्दा भी था और ना शिर्प जिन्दा था बलकि दाउद से मुकाबला भी कर रहा था। इस बात पर दाउद भी हैरान था इसके साथ वो इस बात को भी अच्छी तरह समस्ता था कि छोटा राजन उसके लिए सबसे बड़ा खत्रा है क्योंकि उसे दाउद की सारी कमजोडिया पता थी। इसी तरह छोटा राजन को भी दाउद से उतना ही खत्रा था। इस खत्रे से बचने के लिए छोटा राजन काफी लंबे टाइम तक समूंदरी जहाज में रहा था। छोटा राजन को अपने लिए सबसे स्रुक्षित ठिकाना बैंककोप में लगा राजन ने मोबाइल नंबर से लेकर घर के एड्रेस तक अपनी लोकेशन छिपाई रखने की हर एक कोशिश की। छोटा राजन और डी कंपनी के बीच लुका छिपी का ये खेल काफी टाइम तक चलता रहा लेकिन साल 2000 में छोटा शकिल को राजन के ठिकाने का पता चल गया। छोटा राजन बार बार बच कर निकल जाता था इसलिए अब की बार एक बड़ा हमला करने का प्लान बनाया गया ताकि उसे बचने का मोका न मिले। इस हमले को अंजाम देने के लिए मुंबई से एक सार्फ सूटर मुन्ना जिंगडा को नेपाल के राष्टे कराची बुलाया गया और उसे पाकिस्तानी नागरिक बना कर पैंकोक में छोटा राजन के पास ही एक फ्लैट किराय पर दिलवाया गया। 14 सितंबर 2000 की रात लगभग 9 बजे मुन्ना जिंगडा ने अपने कुछ लोगों के साथ छोटा राजन के प्लैट का दरवाजा नोक किया। छोटा राजन के खास रोहित वर्मा ने दरवाजा खोला, दरवाजा खुलते ही रोहित, उसकी वाइप, उसकी बेटी और एक नोकरानी को गोलियों से भून दिया गया, इस समले में छोटा राजन को भी गोली लगी लेकिन वो खिर्की के राष्ते भागने में कामियाब हो इसके बाद मुंबई तक खबर फैल गई कि बैंककोक में छोटा राजन को मार दिया गया लेकिन जल्दी ही खुलासा हो गया कि वो विजय दमन नाम से स्मीती वेज होस्पिटल में एडमीट है थाइलेंड पुलिस ने तीन दिन के अंदर ही मुन्ना जहिंडा समेत बाकी हमला जावरों को भी धर दबोचा एक दिन छोटा राजन को इंफोर्मेशन मिलती है कि होस्पिटल को उडाने का प्लान बनाया जा रहा है उसी रात छोटा राजन होस्पिटल से फरार हो जाता है इसमें उसकी हेल्प करते हैं उसकी वाइप शुजाता और उसके खास आदमी संत सेटी और भरत नेपाली जब छोटा राजन होस्पिटल में एडमिट हुआ तो उसकी वाइप सुजाता मुंबई से बैंकक पहुँचाती है सुजाता के वहां होने की वज़े से छोटा राजन पर नजर रखने वाले सीक्योर्टी गार्ड को दूसरे कमरे में सोना पड़ा और इसी का फाइदा उठा कर संतोश सेटी और भरत नेपाली ओस्पिटल के पॉर्थलोर से खिटकी के रास्ते रस्षी के सहारे छोटा राजन को लेकर फरार हो जाते हैं सुजाता इन से पहले ही मुंबई के लिए रवाना हो चुकी थी छोटा राजन उसी रात एक आर्मी की जीप से हाइलेंड से लगते कमबोडिया बोर्डर पर पहुचता है और वहाँ पहले से मौजूद एक हेलिकॉप्टर से कमबोडिया पहुच जाता है कहा जाता है कि बोर्डर से कमबोडिया का जो एरिया लगता था वहां के गवर्णर से पहले ही इस प्लान की सेटिंग की हुई थी इसी साल छोटा राजन का खास दोस्त सादू सेटी मुंबई आया तो उसकी इंफरमेशन एनकाउंटर स्पेशलिस्ट विजय सालसकर को मिल गई और सालसकर ने उसे एनकाउंटर में मार दिया छोटा राजन को डाउट था कि जिस होटल में सादू सेटी रुकने वाला था उस होटल के मालिक दिनेश सेटी ने ये इंफरमेशन पुलिस को दी थी इसलिए छोटा राजन ने दिनेश सेटी को मरवा दिया लेकिन बाद में पता चला कि दबई में बैठे सर्द सेटी ने ये information सालसकर तक पहुचाई थी चोटा राजन अपनी कसम को पूरी करने की खोशी से बंद नहीं करता और साल 2001 आते आते चोटा सकील के दो कुरको को पूर मरवा देता है साल 2002 में चोटा राजन एक बार फिर पुलिस की गिरपत में आता है लंदन में प्लेन में चड़ने के दोरान पुलिस उसे गिरपतार कर लेती है और सिंगापुल भेज देती है लेकिन वो यहां से भी भाग निकलता है इसके बाद वो कहां गया? किसी को कुछ नहीं पता चला 2002 में ही अबुशलेम और मोनिका बेदी को पुर्तकाल में गैर कानूनी रूप से ताखिल होने की वज़े से रेस्ट कर लिया गया साथू सेटी की मोत का और अपने ओपर हुए हमले का बदला लेने के लिए छोटा राजन ने 19 जनवरी 2003 को दावद का फाइनेंस देखने वाले छोटा सकिल के खास दोस्त सरद सेटी को छोटा राजन के सूटरों ने दुबई के एक कलब में खुले आम मार दिया ये डी कंपनी पर एक बहुत बड़ा हमला था छोटा सकिल ने छोटा राजन को मरवाने की कई कोशी से की लेकिन वो हर बार बच के निकल गया पुछ रिपोर्ट्स ये संभावना भी बताती हैं कि इस दोरान छोटा राजन की मदद भारतिय खूपिया एजेंशिया कर रही थी इसके बाद 2011 में छोटा राजन का नाम एक बार फिर सुर्कियों में आया जब 11 जून 2011 को मिड़े नूज पेपर में सीनियर क्राइम रिपोर्टर जोतिर मड़े की मुंबई के पवई में गोली मार कर हत्या कर दी गई इस हत्या में भी छोटा राजन का नाम आया तो 2013 में मुंबई के बिल्डर अजय गोसालिया और अर्सद शेक मर्डर केश में भी छोटा राजन गैंग के लोगों का ही नाम आया इंटरपोल ने छोटा राजन को पकड़वाने के लिए रेड कोर्णर नोटिस चारी कर दिया फिर 2015 में खबरे आई कि छोटा राजन पर आउस्ट्रेलिया में हमला हुआ बाद में पता चला कि राजन बाली पहुँच चुका है और 25 अक्तुबर 2015 को उसे बाली से गिरपतार कर लिया गया वो मोहन कुमार नाम के पासपोर्ट से ट्रेवल कर रहा था पता चला कि इस दोरान वो कई साल और्स्ट्रेलिया में रहा था छोटा राजन को परत्यरपित कर 6 नमबर 2015 की मौर्निंग में टाइट सिकुर्टी के साथ स्पेशल एरक्राप्ट से दिल्ली के पालम एरपोर्ट पर लाया गया राजन ने प्लेन से उतरते ही सबसे पहले भारत की धर्ति को चुमा ड्रेक्स, हथियार, वसूली, समगलिंग और मर्डर के सत्तर मामलों के साथ रिपोर्टर जोतिरमडे मर्डर केस में छोटा राजन को दोसी माना गया और उम्र कैद की सजा सुनाई गई 19 नवंबर 2015 से वो तिहाड जेल में बंध है, छोटा राजन भले ही अपरादी है लेकिन उसकी तिरपतारी पर महाराष्टर के सतारा जिले के किरवी गाउं में कुछ लोगों ने कुछ दिनों तक अपने घरों में चूले तक नहीं चलाए थे ये वो ही गाउं है जिसे छोड़ कर छोटा राजन के पिता मुंबई गए थे, यानि छोटा राजन का पैत्रिक गाउं, इस गाउं की जिस जोपड़ी में कभी छोटा राजन के पिता रहे थे, आज वहाँ एक सदा लक्षमी नाम का आलिसान बंगला है इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो, तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, उम्मीद करता हूँ वीडियो और इसमें दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी, फिर मिलूंगा मुंब